Hello friends, welcome back again in E notes. तो इस लेक्चर में हम देखने जा रहे हैं fuel air cycle analysis. Fuel air cycle कैसे काम करता है, कौन-कौन से प्रॉपर्टीज़ एक्ट होते हैं, ये सब देखेंगे। तो आ, सबसे पहले तो हम बात ये करते हैं, जब हमने एयर स्टैंडर्ड साइकिल पढ़ा था तो एयर स्टैंडर्ड साइकिल में हमारा जो वर्किंग फ्लूइड था, जो वर्किंग फ्लूइड हम यहाँ यूज़ करते थे, जो अंदर की ओर जाता था, वो कौन सा होता था एयर स्टैंडर्ड में? सिर्फ एयर हुआ करता था। But in fuel air cycle जो हमारा वर्किंग फ्लूइड होगा वो एयर प्लस फ्यूल होगा, पहली बात, ठीक है। अब जो फ्यूल एयर मिक्सचर आपका है वो डिपेंड करता है अमाउंट ऑफ फ्यूल आपका कितना जा रहा है वहाँ पे और आपके फ्यूल की प्रॉपर्टी क्या है, वो आपको आपका बताता है कि फ्यूल एयर मिक्सचर आपका कैसा है, स्टोइकियोमेट्रिक है, लीन है, रिच है, ये सब कंडीशन डिपेंड करता है। तो यहाँ पे लिखा है fuel air cycle is defined as a theoretical cycle which takes the air fuel mixture as the working fluid and consider, considered the actual properties of fluid. Okay. Now by air standard cycle analysis, it is understood how the efficiency is improved by increasing the compression ratio. However, analysis cannot bring out the effect of air fuel ratio on the thermal efficiency because the working medium assumed to be air. अब जब हम एयर स्टैंडर्ड साइकिल पढ़ते थे तब वहाँ पे हम अगर किसी एफिशिएंसी बढ़ानी होती थी हमारे इंजन की तो हम क्या करते थे, उसी उसका कंप्रेशन रेशियो बढ़ा बढ़ा देते थे, तो उससे क्या होता था, हमारा इंजन की एफिशिएंसी भी बढ़ती थी। But in fuel air condition, जब फ्यूल एयर साइकिल की बात करेंगे तो हमारा वर्किंग फ्लूइड क्या है, एयर तो है, साथ में फ्लूइड कोई फ्यूल भी है। So in this lecture we have to discuss if the presence of fuel in the cylinder is taken into account and according, accordingly the working medium will be a mixture of fuel and air. By fuel air cycle analysis, it will be possible to bring out the effect of fuel air ratio on thermal efficiency and also study how the peak pressure and temperature during cycle vary with respect to fuel air ratio. अब जब सिलेंडर के अंदर एयर फ्यूल मिक्सचर भेज रहे हैं तो एफिशिएंसी, जो थर्मल एफिशिएंसी है वो किस पे डिपेंड करेगा? पहला तो आपका फ्यूल एयर का रेशियो पे डिपेंड करेगा, ठीक है, और फ्यूल की प्रॉपर्टी पे डिपेंड करेगा, और प्रेशर क्या उस पर एक्ट हो रहा है, टेम्परेचर क्या एक्ट हो रहा है, ये सब चीज़ पे हमारा डिपेंड करेगा। एयर स्टैंडर्ड साइकिल में हम इतना कुछ नहीं देखते थे, वहाँ पे हम बस क्या करते थे कि एयर हमारे ले रहे हैं, अगर एफिशिएंसी बढ़ानी है तो कंप्रेशन रेशियो बढ़ा दो, बढ़ गई। बट यहाँ पे हम फ्यूल भी ले रहे हैं, तो अब अब एफिशिएंसी अगर आपको बढ़ानी हो तो यहाँ पे आपकी एयर फ्यूल रेशियो देखना पड़ेगा कि आप कितना अमाउंट ऑफ एयर और कितना अमाउंट ऑफ फ्यूल की मिक्स करा के भेज रहे हो, उस पर डिपेंड करेगा। कितना प्रेशर अप्लाई हो रहा है, प्रॉपर्टीज़ ऑफ फ्लूइड की प्रॉपर्टी क्या है, आप जो फ्यूल यूज़ कर रहे हो उसकी, ये सब चीज़ पे पूरा डिपेंड करता है आपकी एफिशिएंसी, ठीक है।
The fuel air cycle analysis takes into account the followings. कौन कौन सा? फर्स्ट जो हमारा कीवर्ड है the the actual composition of cylinder gases. Second one is the variation in the specific heat with temperature. Third one the effect of dissociation, और fourth one is the variation in the number of molecules. ठीक है, जो हमारा फ्यूल एयर साइकिल का जब हम एनालाइज कर रहे हैं तो यहाँ पे हमारा चार मेन फैक्टर्स आता है। पहला था हमारा the actual composition of the cylinder gases. अब जो गैस हमारा जो फ्यूल, हमारा जो इंजन है, जो फ्यूल एंटर हो रहा है, एयर फ्यूल मिक्सचर जो अंदर जा रहा है, जो गैस अंदर जा रहा है, वो कौन कौन सा है। The cylinder gases contain fuel, air, water vapour, residue gases. The fuel air ratio changes during the operation of engine which changes the relative amount of CO2, water vapor, etcetera. अब जो हमारा गैस अंदर की ओर जा रहा है उसमें हमारा फ्यूल है, एयर है, कुछ वाटर वेपर्स भी होंगे, रेसिडुअल गैसेस तो ऑलरेडी हमारे इंजन के अंदर जो इससे पहले जो साइकिल हुआ था उसका रेसिडुअल गैसेस कुछ बचा हुआ है, पूरा तो निकलता नहीं है, कुछ तो बचा रह गया। अब जो फ्रेश चार्ज अंदर लिया वो फ्रेश चार्ज में क्या क्या है, फ्यूल है, एयर है, वाटर वेपर है और साथ में हमारा रेसिडुअल गैस हो गया। ये चारों मिक्स क्या किस पे अफेक्ट करता है, अपने एफिशिएंसी को अफेक्ट करता है। ठीक है, अगर आप ज़्यादा अमाउंट ऑफ फ्यूल ले लिए तो वो भी अफेक्ट एफिशिएंसी पे करेगा, ज़्यादा अमाउंट ऑफ एयर ले लिए तो भी एफिशिएंसी पे अफेक्ट करेगा, ज़्यादा अमाउंट ऑफ वाटर वेपर अंदर आ गया तो इंजन सीज हो जाएगा, रेसिडुअल गैस ज़्यादा हो गया तो एफिशिएंसी ऑलरेडी कम हो जाएगी। ये अफेक्ट करता है हमारे एफिशिएंसी को। ठीक है, सेकेंड है the variation in the specific heat with temperature. अब, अब जो हमारा, अ, एयर स्टैंडर्ड साइकिल था वहाँ पे हम स्पेसिफिक हीट को कांस्टेंट मानते थे कि हमारा जो स्पेसिफिक हीट है वो कांस्टेंट है। अब हम एयर एयर स्टैंडर्ड साइकिल की एनालाइज करेंगे, but in case of fuel air cycle fuel उसमें आ गया तो फ्यूल की प्रॉपर्टी के कारण हमारा स्पेसिफिक वेट भी, स्पेसिफिक, अ, हीट भी अलग-अलग होगा अलग-अलग फ्यूल का। तो specific heat increases with temperature. ये हम जानते हैं कि टेम्परेचर, अगर, अगर आप टेम्परेचर को इंक्रीज कर रहे हो तो क्या होगा, specific heat at constant volume वो भी हीट होगा और specific heat at constant pressure वो भी आपका इंक्रीज होगा। As temperature increases specific heat increases, therefore यहाँ पे एक टर्म लिखा है, therefore the value of gamma also changes with temperature, thus gamma is equal to ratio of C P upon C V varies with temperature. Okay, now ये हो गया। अब हमारा थर्ड है द इफेक्ट ऑफ डिसोसिएशन। अब आप डिसोसिएशन का क्या इफेक्ट होता है एफिशिएंसी पे, ये हम देखते हैं। ठीक है, The fuel and air do not completely combine chemically at high temperature and this leads to the presence of CO2, H2, H and O2 at equilibrium condition. Carbon dioxide, hydrogen, oxygen, ये सब डिपेंड करता है। हम जानते हैं जब हमारा कोई फ्यूल कार्बन डाइऑक्साइड जब हमारा ऑक्सीजन से रिएक्ट करता है तो हमारा टू सी ओ टू बनता है, बनता है। तो ये the effect of dissociation is to reduce the maximum temperature and pressure expected during combustion process. Dissociation का मतलब क्या होता है, हमारा फॉर एग्जांपल आपने शुगर लिया, शुगर का एक, अ, मौलिक एक दाना लिया, अब उसको पानी में डाला तो वो क्या होगा, डिसोसिएट होने लगेगा, वो पूरा घुलने लगेगा। सेम यही यहाँ पे काम है। अगर डिसोसिएशन ज़्यादा होने लगा, आपका जो रेसिडुअल गैसेस, आपका जो एयर आपने अंदर लिया जिसमें क्या क्या है, हमारा हाइड्रोजन भी है, कार्बन डाइऑक्साइड भी है, कुछ ऑक्सीजन भी है, ये तो रिएक्ट करके नॉर्मली कंबसन बनाया, बट उसके जो पार्ट्स निकले वो भी अगर डिसोसिएट होने लगा तो क्या होगा, वो अफेक्ट करेगा हमारा प्रेशर और टेम्परेचर पे। कैसे, जैसे कि ये डायग्राम हम देखें, ये देखें, ये है temperature versus degree of richness, effect of dissociation on temperature, ठीक है। अगर यहाँ पे आप एक चीज़ देख रहे होगे, ये जो हमारा डॉटेड लाइन है एकदम बीच में, ये stoichiometric mixture means stoichiometric mixture means air fuel mixture एकदम इक्विवेलेंट है। इस टाइम पे आपका जो मैक्स, अ, डिसोसिएशन क्या होगा, होगा ही नहीं डिसोसिएशन, विदाउट डिसोसिएशन तो आपको maximum temperature without maximum temperature मिलेगा। एट मैक्सिमम टेम्परेचर कब मिलेगा, जब आपका fuel air fuel mixture stoichiometric होगा, तब आपको मैक्सिमम टेम्परेचर मिलेगा, लीन में भी रिच में भी। लीन और रिच मिक्सचर क्या होता है, लीन मिक्सचर मीन्स फ्यूल का मात्रा कम है, रिच मिक्सचर मीन्स फ्यूल का मात्रा ज़्यादा है। दोनों में जब आपका मिक्सचर स्टोइकायोमेट्रिक होगा तब आपका जो टेम्परेचर होगा क्या होगा, मैक्सिमम बताएगा। बट जब डिसोसिएशन हो जाए, आप देख रहे हो, आप कुछ ऐसा फ्यूल लियो जो आप डिसोसिएट हो रहा है, डिसोसिएशन हमारा जो, अम, पार्टिकल्स है उनके बीच में डिसोसिएशन ज़्यादा हो रहा है, तो क्या होगा, हम विथ डिसोसिएशन आपको ये कर्व दिख रहा होगा जो कि कम है मैक्सिमम पॉइंट से, तो डिसोसिएशन कारण ये टेम्परेचर हमारा कम हो जाता है, प्रेशर भी इफेक्ट होता है इसी तरह। अब हमारा देखें इसमें अगला term brake power. The effect of dissociation on output power as shown in figure for a typical four-stroke spark ignition engine operating at constant speed. If there is no dissociation, the brake power output is maximum. देखो यहाँ पे ब्रेक पावर ये देखो मैक्सिमम बता रहा है। जब आपका डिसोसिएशन स्टोइकायोमेट्रिक मिक्सचर है, आपने इक्विवेलेंट मिक्सचर इक्विवेलेंट लिया है, एयर भी उतना ही है, फ्यूल भी एकदम इक्विवेलेंस पे है, तब आपका जो, अ, ब्रेक पावर है वो मैक्सिमम बता रहा है एट this point पे, मीन्स डिसोसिएशन नहीं हो रहा है। बट आपने थोड़ा भी कम ज़्यादा किया, फ्यूल मान लीजिए रिच मिक्सचर बन गया या फिर लीन मिक्सचर बन गया, तो उसके कारण हमारा डिसोसिएशन होगा। तो डिसोसिएशन होने के कारण ब्रेक पावर देखो ऐसे डिक्रीज हो रहा है, मैक्सिमम ब्रेक नहीं दे रहा, ब्रेक पावर मैक्सिमम आपको पावर नहीं मिल रही है, पावर थोड़ी कर्व बन रहा है, मीन्स पावर कम हो रहा है with air fuel ratio Increase. Air fuel ratio जैसा इंक्रीज होगा, रिच होगा, लीन होगा, उसके हिसाब से आपका डिसोसिएशन कम हो जाएगा। The shaded area between the brake power graph shows the loss of power due to dissociation when the mixture is quite, कहाँ गया यार, when the mixture is quite lean there is no dissociation. Okay, अगला टर्म था हमारा the variation in the number of molecules. Number of molecules का क्या वेरिएशन है हमारे फ्यूल एयर साइकिल पे? The number of molecule present after combustion depend upon the fuel air ratio and upon the pressure and temperature after the combustion. तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स जो कंबशन चैम्बर में कितने मॉलिक्यूल्स आपके प्रेजेंट है वो डिपेंड करता है आपके एयर फ्यूल रेशियो पे। ठीक है, हम जानते हैं P V is equal to N, N R T होता है। अगर टेम्परेचर ज़्यादा है तो पी भी ज़्यादा है। Here the pressure depends on the number of molecules और molecules present. This has direct effect on the amount of work the cylinder gas can impact on the piston. P is equal to N R, P V is equal to N R T. अगर आपका एन क्या है, number of moles, number of moles increase होगा तो आपका प्रेशर भी इंक्रीज होगा, प्रेशर इंक्रीज है तो टेम्परेचर भी इंक्रीज है। इस फॉर्मूला से हमें सब पता चलता है। Now increase the specific heat that as temperature is raised larger. हम जानते हैं कि अगर स्पेसिफिक हीट इंक्रीज होगा तो टेम्परेचर भी इंक्रीज होगा। Larger fraction of heat input go to produce the motion of atom within the molecules. ये क्या करेगा, वो हमारे जो मॉलिक्यूल्स हैं उनके बीच में मोशन स्टार्ट कर देगा, टर्बुलेंस क्रिएट होने लगेगा। कुछ एजम्पशन है इसके अलावा फ्यूल एयर एनालिसिस, ये चार के अलावा कुछ एजम्पशंस भी हमारे आते हैं फ्यूल एयर साइकिल जब एनालाइज करते हैं। क्या क्या है वो? पहला है हमारा there is no chemical change in either fuel और air prior to combustion. Second है subsequent to combustion the charges are always in chemical equilibrium. Third one is there is no heat exchange between the gases and the cylinder wall in any process. They are adiabatic, also friction is neglected. Fourth one is the velocities are considered to be negligibly small. Fifth one, the fuel is assumed to be vaporized completely and mixed with air thoroughly. And the sixth, the combustion take place instantaneous at TDC. ठीक है, TDC पे हमारा कंबशन कैसा होना चाहिए, इंस्टेंटेनियस होना चाहिए। तो ये सब था हमारा। ओके, तो हमारा ये टॉपिक यहीं पे एनालिसिस हो गया फ्यूल एयर साइकिल का। नेक्स्ट टॉपिक में हम स्टार्ट करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट। ठीक है, thank you for watching this video.